किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan चैनल में। किसान साथियों, आज मैं प्रस्तुत कर रहा हूं सर्दियों की फसल का भाग चार, अमरूद की बागवानी के अंतर्गत। इसमें मैं तीन बिंदुओं पर चर्चा करूंगा। पहला बिंदु है जो मैंने अपने खेत में किया है वो क्या किया है और उसका क्या रिजल्ट है। दूसरी चर्चा करूंगा, कुछ किसान भाइयों के मुझे फ़ोन आए हैं और उन्होंने अपनी समस्या बताई है, मैं उसकी चर्चा करूंगा। और तीसरी करूंगा कि मैं खाद प्रबंधन के लिए कैलकुलेट किस प्रकार करें। ये हैं आज के तीन मुख्य बिंदु। वीडियो थोड़ी लंबी होगी पर आप देखते रहिए। किसान साथियों, पहला ये है कि मेरा जो खेत है उसमें लगभग 900 पेड़ हैं जो आठ बाई पाँच पर लगे हुए हैं। मैंने उसमें से लगभग आधे पेड़ पर एक एक्सपेरिमेंट किया और आधों पर दूसरा किया। जो आधा खेत है जिसमें एक लाइन हटाकर मैंने नए पौधे लगाए हैं पंद्रह फीट पर, ताकि वो दो साल बाद सोलह बाई पंद्रह पर हो जाए। जो उसमें पौधे हैं उसको मैंने हाथ से कलियां तुड़वाई हैं, उस पर मैंने यूरिया का स्प्रे नहीं किया। जो आधे पौधे हैं उन पर मैंने पंद्रह परसेंट यूरिया का स्प्रे पंद्रह अप्रैल को करवाया था। कल थी उन्नीस तारीख। कल मैंने वहाँ से वीडियो मंगवाई और ये देखा कि पौधों की स्थिति क्या है। तो ये देखिए आप कि मेरे पौधों में पांचवा दिन है और काफ़ी पत्ते सूख गए हैं या मुरझा गए हैं और कुछ रह गए हैं। किसान साथियों, जो हम ये defoilation करते हैं, इसे defoilation बोलते हैं, Crop Regulation के लिए जो बाहर प्रबंधन करते हैं उसके लिए इसमें 25 दिन का समय लगता है। जब आप यूरिया का स्प्रे करते हैं उससे 25 दिन तक पत्ते गिर जाते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि सारे पत्ते गिर जाएं, ये कई बातों पर निर्भर करता है। पहला करता है कि आपने सही तरीके से उसकी निराई गुड़ाई की है। दूसरा करता है अगर कुछ जगह बारिश हो गई तब क्या होगा। अब इसमें क्या करते हैं किसान साथियों, पिछले पाँच दिन से मैं अपनी वेबसाइट पर कार्य कर रहा हूँ। उसमें मेरे पास एक बहुत अच्छा डॉक्यूमेंट था पीडीएफ फॉर्म में, जो मुझे मेरे गुरुजी ने दिया था। गुरुजी आजकल थोड़ा नाराज़ है, फ़ोन नहीं उठा रहे, पता नहीं क्या है। तो जब मैं उसको पढ़ने लगा, वो तैंतीस पेज का डॉक्यूमेंट है और मैं आप सबसे निवेदन करता हूं कि जो बागवानी करने की सोच रहे हैं या कर रहे हैं वो इस पुस्तक को अवश्य पढ़ें। कुल तैंतीस पेज है। इसे पढ़ने के बाद आपके लगभग सत्तर से लेकर अस्सी प्रतिशत तक जो डाउट होंगे वो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे।
उनमें से कुछ बिंदुओं की आज हम चर्चा भी करेंगे। जब आप मेरी वेबसाइट पर जाएंगे Amazing Kisan डॉट कॉम पर, तो उसमें पब्लिकेशंस का एक सेक्शन है। पब्लिकेशंस में जब आप जाएंगे तो अमरूद या Guava का एक पेज है, उस पर जो सबसे पहला पब्लिकेशन है उसका शीर्षक है। जब मैं उसे पढ़ रहा था तो उसमें एक मुझे बहुत अच्छी बात मिली कि जब आप defoilation करते हैं तो defoilation के लिए जो यूरिया का 15% स्प्रे करते हैं, अकेला यही डॉक्यूमेंट है जिसमें ये बताया गया है कि 15% का अर्थ क्या होता है। 15% का मतलब ये है कि एक लीटर पानी में 150 ग्राम यूरिया डालना है आपको। अब टंकी होती है हमारी 15 लीटर की जिससे हम स्प्रे करते हैं, तो उसमें आपको सवा दो किलो, दो किलो दो सौ पचास ग्राम यूरिया घोलना है एक टंकी में, और इसमें एक शैम्पू का पाउच भी मिलाना है, तो आपको करना है। इसमें एक बात और लिखी गई जो मैं अभी 3 दिन अपने खेत में फिर कराऊंगा। इसमें लिखा हुआ है कि इस यूरिया का स्प्रे आप 8 से 10 दिन के बाद एक बार फिर करें। किसान साथियों, आपको याद होगा मैंने बताया था कि जो defoilation होता है, जो पत्ते गिरते हैं, उसके लिए पहले स्प्रे से लेकर और पूरे पत्ते गिरने तक 25 दिन का समय लगता है। तो आप 8 से 10 दिन के बीच एक स्प्रे और करिए। और अगर आपकी बरसात के मौसम की किसी कारण से बारिश होने से या जिन भाइयों ने बाद में पानी दिया है कलियां आ गई हैं, तो या तो तोड़ दीजिए या यूरिया का स्प्रे करिए। अब इसके लिए हमारे को 25 दिन का समय चाहिए। तो जब पहला स्प्रे करेंगे उसके बाद 8 से 10 दिन बाद, 8 दिन बाद कर लीजिए, 10 दिन बाद कर लीजिए। तो मेरा स्प्रे हुआ था 15 तारीख को, 15 में 8 जोड़िए 23 तारीख को, तो मैं 24 या 25 को स्प्रे कराऊंगा, चूँकि आज से मेरा गेहूं कटना शुरू हो गया, 2 दिन मेरे को गेहूं कटने में लगे। उसके बाद मैं एक बार और स्प्रे कराऊंगा। ये तो हुआ पहली बात जो मैंने करी थी। दूसरी बात ये हुई कि कुछ किसान भाइयों ने मेरे को लिखा है कि सर हमने तो गेहूं लगाए हुए थे उसमें और गेहूं के बाद में पानी दे दिया, अब हम किस प्रकार करें और हमारे यहाँ कलियां आ रही हैं और हम जो है ना उसकी सर बरसात की फसल नहीं लेना चाहते। तो मैंने उनको कहा कि आपने जो पानी दे दिया, जो गलती कर दी कर दी, उसकी खुदाई कर दीजिए फिर भी। और एक वैज्ञानिक ने मुझे ये भी बताया था कि इसमें ताव देने जैसी वाली कोई बात की ज़रूरत नहीं होती, आपको Crop Regulation करना पड़ता है, यानी जो फसल आपकी आ रही है उसको रोकना पड़ता है, और उसे रोकने का एक ही तरीका है, या तो आप कलियां तोड़ दीजिए या आप यूरिया का स्प्रे करिए। तो मेरी उन भाइयों से निवेदन है कि वे ऐसे सब भाई जिनके यहाँ कलियाँ आ रही हैं, पानी उन्होंने 10-12 दिन पहले दे दिया है या बारिश हो गई है, कुछ भागों में बारिश भी हुई है, ओले भी पड़े हैं, तो वहाँ पर यूरिया का स्प्रे करें और 8-10 दिन बाद फिर स्प्रे करें और 25 दिन बाद कटिंग करें।
लेकिन उसकी गुड़ाई अवश्य कर दें और गुड़ाई थोड़ी गहरी होनी चाहिए, चार पाँच इंच गहरी कम से कम गुड़ाई होनी चाहिए। तो जब 25 दिन में आपका ये सब कलियां गिर जाएंगी, पत्ते गिर जाएंगे, 90 परसेंट तक पत्ते गिर जाएंगे, जो 10 परसेंट होंगे वो कटिंग के साथ में आप उनको साफ कर देना। अब किसान साथियों, इसमें जो तीसरी बात आती है वो तीसरी बात है खाद प्रबंधन की। बताया अब नाइट्रोजन और यूरिया, फास्फोरस और फॉस्फेट और पोटास और एमओपी का क्या रिलेशन है, आज मैं ये आपको समझाता हूं। और अब देखिए, तीन प्रकार से खाद मिलते हैं। नाइट्रोजन के लिए मुख्य रूप से यूरिया है, फास्फोरस के लिए सिंगल सुपर फास्फेट है और पोटास के लिए मुर्रा ऑफ पोटास यानी एमओपी है। किसान साथियों, आपने देखा होगा कि प्रत्येक बैग में जो जिसमें ये आती है उसमें एक मात्रा लिखी हुई होती है, जैसे यूरिया 46 परसेंट, इसका अर्थ क्या होता है? अब देखिए, इसमें मैं एक शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, घटक, इसे अंग्रेजी में फैक्टर बोलते हैं। हमें यूरिया का घटक निकालना है, फास्फोरस का निकालना है और पोटास का निकालना है। अब ये घटक क्या होता है? यूरिया में 46 परसेंट नाइट्रोजन होती है। अब मैं यहां पर उदाहरण के रूप में ये ले रहा हूं कि एक वर्ष के पौधे को कितनी मात्रा चाहिए। एक वर्ष के पौधे को जो हमारे मुख्य तत्व होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, उसको 100 ग्राम नाइट्रोजन चाहिए, 50 ग्राम फास्फोरस चाहिए और 50 ग्राम पोटास चाहिए। अब ये हम कैसे निकालेंगे? क्या 100 ग्राम का मतलब 100 ग्राम यूरिया है? क्या 50 ग्राम फास्फोरस का मतलब 50 ग्राम फॉस्फेट है? क्या 50 ग्राम पोटास का मतलब 50 ग्राम मुर्रा और पोटास है? जी नहीं। अब इसे कैसे निकालेंगे? अब ये देखिए, जो यूरिया है वो जो हम खरीदते हैं बैग में, उसमें 46 परसेंट यूरिया लिखा हुआ था, नाइट्रोजन लिखा हुआ था। तो हमें चाहिए 100 ग्राम नाइट्रोजन। तो हमने नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए अगर हम यूरिया डाल रहे हैं तो उसका घटक निकाल लिया, जो निकला 2.17। सिंपल चीज है कि जितने परसेंट हो उसको 100 को उस परसेंटेज से भाग कर दीजिए, यानी 46 परसेंट यूरिया मिल रही है हमारे को, तो 100 को 46 से भाग कर दिया और हमें मिला 2.17। अब चलिए बात करते हैं सिंगल सुपर फास्फेट की। सिंगल सुपर फास्फेट में जो फास्फोरस की मात्रा होती है वो 16 परसेंट होती है, तो इसका घटक कितना हो गया? 100 डिवाइड बाई 16 यानी 16 यानी 6.25, तो इसका घटक हो गया 6.25। अब चलिए हम करते हैं पोटास की। मुर्रा और पोटास में पोटास की मात्रा अट्ठावन प्रतिशत होती है, तो 100 को अट्ठावन से हमने भाग किया तो हमारा फैक्टर कितना आ गया 1.72।
अब आपके पास तीन संख्या हुई। अगर आप यूरिया डालते हैं तो घटक है उसका दो पॉइंट एक सात, अगर आप मुर्रा पोटास डालते हैं तो घटक है वन पॉइंट सेवन टू, और अगर सिंगल सुपर फास्फेट डालते हैं तो उसका घटक है सिक्स पॉइंट टू फाइव। ये तो हुई आपने घटक की गुना कर ली। अब इसमें एक खेल हो रहा है। मैंने शायद आपके दिमाग में एक सवाल चल रहा होगा कि त्यागी जी ने यह कहा था कि डीएपी डालो और पोटास डालो। अब ये डीएपी क्या होता है, थोड़ा इसको देखें। डीएपी का फुल फॉर्म है डाई अमोनियम फॉस्फेट। इसमें दो चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ होती है इसमें नाइट्रोजन। जो नाइट्रोजन की परसेंटेज है इसमें होती है अट्ठारह परसेंट। तो डीएपी में हमारे को दो घटक मिलेंगे, एक तो मिलेगा नाइट्रोजन का घटक, तो 100 को 18 से भाग करिए तो हमें घटक मिलेगा 5.55, और दूसरा मिलेगा फास्फोरस का, और इसमें हमारे को 46% फास्फोरस होता है। तो जो 46% फास्फोरस इसमें हुआ तो उसकी मात्रा कितनी हो गई 2.17। तो अगर हम डाई डाल रहे हैं तो डाई डालने से हमें दो चीज़ मिलेगी, एक फास्फोरस और एक नाइट्रोजन, और पोटास की हमारी 1.72 है ही, और यूरिया की हमें पता है 2.17 है। अब मैंने आपको तीन ऑप्शन दिखाता हूं। तीन किसान हैं, किसान ए, किसान बी, किसान सी। पहला जो किसान ए है वो कहता है जी मेरे पास तो यूरिया है, सिंगल सुपर फास्फेट है और पोटास है, मैं तीन चीज़ लाया हूं, मेरे को ज़्यादा गुना नहीं करनी, तो इसमें मुझे कितनी मात्रा एक वर्ष के पौधे में देनी है। दूसरा किसान है बी, जो कहता है जी मेरे पास तो डाई अमोनियम फास्फेट है यानी डीएपी है और पोटास है और यूरिया भी है, आप मुझे बताइए मैं इसे किस मात्रा में डालूं। ये हुआ किसान बी। तीसरा जो किसान है सी, वो कहता है मेरे पास एनपीके है, एनपीके में 12 32 16 होती है, नाइट्रोजन 12% होती है और फास्फोरस जो है ना 32% होता है और पोटास 16% होती है। इसका अर्थ ये है, तो उसके भी तीनों घटक निकाल लेंगे, 100 को 12 से डिवाइड करेंगे, 100 को 32 से डिवाइड करेंगे फास्फोरस निकलेगा, और 100 को पोटास से करेंगे तो आपका 16 से डिवाइड करेंगे तो पोटास निकलेगा, पोटास का घटक आ जाएगा। अब हमारे पास किसान आ गए, तो हम लेते हैं, आज मैंने यही कैलकुलेट किया जो मैं आपको दिखा भी रहा हूं स्क्रीन पे, और इसका एक पेज कुछ दिन बाद ही मेरी वेबसाइट पर भी लिखा हुआ होगा, जो कभी भी हमेशा आपको काम आएगा। कोई भी किसान पूछे उसको सीधा ये दो पेज दे दीजिए और वो इसको बताएगा। अब हम चलते हैं कि किसान एक, पहला किसान है किसान ए।
उसके पास तीन चीज़ें हैं। यूरिया, यूरिया में 46% होता है जिसका फैक्टर है 2.17, क्योंकि 100 को 46 से हम भाग करते हैं तो 2.17 आ गया। एमओपी यानी मुर्रा ऑफ पोटास, जो हमें पोटास की आवश्यकता है वो होती है 58%। जब हम 100 को 58 से करेंगे तो 1.72 आएगा। और सिंगल सुपर फास्फेट में 16% आती है, जिसे हम 100 को 16 से करेंगे तो 6.25 फैक्टर आएगा। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इन तीनों में सबसे अच्छा कौन सा कॉम्बिनेशन होता है। मेहनत करिए, सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन आज मैं बताऊंगा आपको। देखते रहिए इस वीडियो। अब हमें नाइट्रोजन चाहिए 100 ग्राम, तो उसकी गणना करने के लिए 100 को जो उसका घटक है उससे गुणा कर दीजिए। तो हमें चाहिए 100 ग्राम नाइट्रोजन। नाइट्रोजन मिल रही यूरिया से जिसका घटक है 2.17, तो 100 को 2.17 से गुणा कर दी तो हमें 217 ग्राम यूरिया की आवश्यकता होगी। हमें चाहिए पोटास, पोटास का घटक है 1.72, हमें चाहिए 50 ग्राम, तो 1.72 को 50 से गुना कर दीजिए तो आपको उतनी मात्रा पोटास की चाहिएगी। 50 को 6.25 से गुना कर दीजिए, उतने ग्राम आपको सिंगल सुपर फास्फेट चलेगा। अब जो सिंगल सुपर फास्फेट होता है, जो हम केस ए डिस्कस कर रहे हैं, इसमें दो हमें अतिरिक्त चीज़ें मिलती हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है, किसी में नहीं मिलती, इसलिए ये कॉम्बिनेशन मुझे अधिक पसंद आया है और मैं इसी को लागू करूंगा। पहला है इसमें कैल्शियम। जो सिंगल सुपर फास्फेट लेते हैं उसमें 21% आपका कैल्शियम मिलता है और कैल्शियम बहुत इंपॉर्टेंट है। कैल्शियम मिलता है 21% और दूसरा जो तत्व मिलता है हमें मिलता है सल्फर, जो मिलता है 11%। किसान साथियों, जो हम जिप्सम डालते हैं उसमें ये दोनों चीज़ें होती हैं, तो हमें जिप्सम डालने की जो जरूरत नहीं पड़ेगी। तो कैल्शियम 21% मिला जिसका फैक्टर आया 4.76, ठीक है जी। तो हमने जो इतना सिंगल सुपर फास्फेट हुआ उसे अगर 4.76 से आप भाग कर देंगे तो उतने ग्राम आपको इसमें कैल्शियम की मात्रा भी मिलेगी। बहुत अच्छा है, सबसे बढ़िया कॉम्बिनेशन है। तो ये तो हुई यूरिया, एमओपी और सिंगल सुपर फास्फेट की, जिसमें हमें सिंगल सुपर फास्फेट अलग मात्रा में लिए से एक तो कैलकुलेशन हमारी आसान हो गई और हमें दो तत्व अधिक मिले हैं जिसमें 21% कैल्शियम और 11% हमारे को आ, सल्फर मिला है। अब आता है केस बी।
केस बी के जो किसान हैं वो कहते हैं कि मेरे पास डीएपी है, यानी डाई अमोनियम फास्फेट। अब ये डाई अमोनियम फास्फेट क्या होता है कि इसमें तो मैंने केस लिया है, जिस थोड़ी बहुत ही मात्रा इधर उधर हो सकती है, मैंने केस लिया है इफ्को से। इफ्को के जो है नाइट्रोजन की मात्रा है उसमें 18% आती है और जो फॉस्फोरस है वो 46% होता है। तो यहाँ पर हम नाइट्रोजन के लिए फैक्टर निकालेंगे 100 डिवाइड बाई 18, यानी फैक्टर आ गया हमारा, घटक आ गया 5.55। और जो फास्फोरस के लिए निकालेंगे 100 में 46 से डिवाइड कर दिया और हमारा घटक आ गया 2.17। अब हमने लगा एमओपी। एमओपी का पता है 58% होता है, जिसका फैक्टर आया 1.72, और जो नाइट्रोजन यूरिया के लिए है उसका फैक्टर मैंने बताया था 2.17। अब हमारे को 100 ग्राम तो चाहिए इसमें नाइट्रोजन, 50 ग्राम फास्फोरस और 50 ग्राम पोटास। तो 50 ग्राम फास्फोरस के लिए हमारे को चाहिए 2.17 को जब 50 से गुना करेंगे हम तो 108 ग्राम हमारे को डीएपी चाहिएगा। अब इस 108 ग्राम में कुछ नाइट्रोजन हमें एक्स्ट्रा मिल गई, वो कितनी हुई? तो 108 ग्राम को जब हम 5.55 से भाग करेंगे तो हमें लगभग 20 ग्राम हमारे को नाइट्रोजन मिल जाती है। और नाइट्रोजन की हमारी रिक्वायरमेंट कितनी है, आवश्यकता कितनी है, 100 ग्राम। तो 20 तो हमें यहाँ से मिल गई, अब हमें बची 80। 80 को कैसे निकालेंगे? 80 को वन टू पॉइंट वन सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे और वो हो गई आपकी 173, यानी लगभग 175 ग्राम आपको यूरिया डालिए उसमें और 50 ग्राम डीएपी डालिए, और एमओपी के लिए जो उसका फैक्टर है 1.72, 86 ग्राम, आपको 86 ग्राम या 80 ग्राम आप जो है ना उसमें पोटास डालिए, तो आपकी 100 नाइट्रोजन, 50 फास्फोरस और 50 पोटास की पूर्ति हो जाती है। यहाँ पर आपको क्या नहीं मिलेगा? कैल्शियम नहीं मिलेगा, आपको सल्फर नहीं मिलेगा। तो ये हुई है किसान बी। आइए अब मिलते हैं किसान सी से। किसान साथियों, किसान सी कहता है कि मेरे पास तो गन्ने के लिए मैं एनपीके लाया था। एनपीके में कितना होता है? 12 32 16। 12% आपका होता है नाइट्रोजन और फास्फोरस होता है 32% और 16। तो फैक्टर आप निकाल लेंगे, 100 को 12 से डिवाइड किया, 8.33 नाइट्रोजन का फैक्टर आ गया इसमें एनपीके में, और बत्तीस, 100 को 32 से डिवाइड करा 3.12 आ गया इसमें फास्फोरस के लिए, और 100 को 16 से डिवाइड किया तो 6.25 आ गया आपका इसमें पोटास के लिए।
अब हमें 50 ग्राम, चूंकि सबसे ज़्यादा इसमें 32 फास्फोरस है, तो हमें 50 ग्राम फास्फोरस चाहिए। तो 50 को हमने 3.12 से गुना किया, जो इसका फैक्टर है, तो हमें कितना मिला, 156 ग्राम हमने ले लिया इसमें एनपीके। अब इस 156 ग्राम में दो चीज़ें हमारी एक्स्ट्रा आ गई। वो क्या हुई, 156 को 8.33 से भाग कीजिए तो कितना बचा, 18.7 ग्राम, यानी 19 ग्राम हमारे को नाइट्रोजन मिल गई। 20 समझ लीजिए तो 80 ग्राम हमारे को और चाहिए। 80 ग्राम के लिए आप यूरिया ऐड करिए, 175 ग्राम यूरिया ऐड कर लीजिए इसमें, और इसमें 25 ग्राम हमारे को मिल गई पोटास। अब जब 25 मिल गई तो हमें बची पच-, 25 और चाहिए, उसको 1.73 से गुना कर दिए 25 को, तो हमें कितनी बन गई, 43 ग्राम। तो जिसके पास डीएपी है उसे यूरिया भी चाहिए, पोटास भी चाहिए। इसमें क्या नहीं मिलेगा आपको, इसमें कैल्शियम नहीं मिलेगा, इसमें सल्फर नहीं मिलेगा। अब किसान साथियों, आपको एक वर्ष के पौधे में कम से कम 50 ग्राम कैल्शियम चाहिए और आपको 30 ग्राम इसमें, अ, सल्फर चाहिए। ये एक साल के पौधे की मैं बता रहा हूँ। तो अगर आप सिंगल सुपर फास्फेट डालते हैं तो आपको इन दोनों की पूर्ति हो जाती है, बल्कि थोड़ी ज़्यादा ही मिलती है। इसके अलावा एक और है मैग्नीशियम सल्फेट। तो एक वर्ष के पौधे के लिए 25 ग्राम मैग्नीशियम सल्फेट अवश्य दीजिए। तो इतनी मात्रा जब हम आप तैयार कर लीजिए, जितने आपके पौधे हों, जितने वर्ष के हों, इसकी मात्रा आप इस टेबल के हिसाब से तैयार कर लीजिए। और कृपया करके मुझे अधिक फ़ोन न करें अब इस बारे में, इससे ज़्यादा मैं नहीं समझा सकता। लेकिन हाँ, ये किताब जो मैंने बताई है इसे बिल्कुल पढ़ना न भूलें। वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर मैंने इसको पीडीएफ लोड की हुई है और उस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए, अपने पास रख लीजिए, अपने दूसरे किसान साथियों को भी बताइए। इसका एक पेज है, उस पर पूरा लिखा हुआ है। लेकिन ये जो गणना बताई है ये मैंने गूगल से निकाली है सारी गणना। मैं भी परेशान रहता था थोड़ा सा इसमें, तो मैंने कहा चलो इसको देखते हैं, तो आज मैंने वो बात साझा की है आपके साथ में। तो किसान साथियों, आज मैंने आपको बताया खाद की कैलकुलेशन कैसे करते हैं। इसमें आपको एक चीज़ और भूल गए, इसमें आप ध्यान रखिए कि गोबर की मात्रा एक वर्ष के पौधे में 10, और वही अगर जितने साल बढ़ते जाएंगे उतनों को 10 से गुना कर दिए, इतनी सड़ी हुई गोबर की खाद डालिए। गोबर की खाद को अगर आप ट्राइकोडर्मा और उसमें मेटारीजियम एनासेपोलिस है उसको अगर उपचारित कर लेंगे आप, तो आपके यहाँ कोई कीड़ा, कोई वाइट ग्रब वगैरह किसी चीज़ की, कोई दीमक वगैरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बड़ा साधारण तरीका है, गोबर लीजिए, फैला लीजिए, दस क्विंटल गोबर में एक किलो ट्राइकोडर्मा डालिए और एक किलो मेटारिजियम अनसोपोली डालिए, उसको पानी में घोलकर थोड़ा गुड़ भी डाल लीजिए उसमें, उसे मिला लीजिए, उस पर छिड़क कर उसको मिला दीजिए और मिलाने के बाद उसको हल्की छाया में रख दीजिए और बोरे से ढक दीजिए और पंद्रह दिन बाद उसको देखेंगे आप, उस पर फफूंद आ जाएगी, उसको अपने पौधों में डालिए। थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, क्लोरोपाइरोफास डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो किसान साथियों, आज मैंने ये जो भाग चार बताया थोड़ा बड़ा हो गया, इसमें मैंने वो सब काम बताए कि जो अब Crop Regulation से संबंधित है। अब मैं अपने फार्म पर तीन तारीख के बाद मैंने कोशिश की है, मुझे मना कर दी गई, देहरादून रोड रेड जोन में है, मैं खेत पर नहीं जा पा रहा हूँ, तो मैं तीन तारीख के बाद अगर खुला तो जाऊँगा और मेरा लगभग दस तारीख तक मैं सोचता हूँ अपनी कटिंग कर दूँ और उसमें पूरा पानी दूँ। एक चीज़ का और ध्यान रखना, मैंने यहाँ पर थला बनाने के लिए नहीं कहा था, मैंने कहा था कि उसके पास उम्र के हिसाब से थोड़ी जगह छोड़कर खुदाई कर देना, आपको सिर्फ खुदाई करनी है और आप पानी दीजिए। फिर उसमें अगर ड्रिप है आपके पास में तो थोड़ा थला सा बना लीजिए, बहुत गहरा नहीं कि ताकि वो पानी बाहर ना फैले, उसमें पानी आ जाए, नहीं तो आप नाली से पानी दीजिए उसमें। और पानी देने के बाद जब हम खाद का देंगे तो खाद के लिए हमें कम से कम चार इंच मिट्टी हटानी है वहाँ से, और हटाकर मिट्टी बाहर निकालकर उसमें खाद डालना है और फिर मिट्टी डालनी है। आप अपनी खाद का इंतजाम शुरू कर दीजिए, क्योंकि पहली बारिश के बाद ही हम पौधों में खाद लगाएंगे। तो किसान साथियों, मैंने बताई है कि पहला बताया था कि यूरिया का दूसरा स्प्रे, जिनके पत्ते नहीं गिर रहे हैं वो दूरिया यूरिया का दूसरा स्प्रे स्टिकर मिलाकर आठ से दस दिन के बाद फिर कर लें। दूसरा काम, आप अपने खाद की गुणना कर लें। जो तीसरा काम है जो मैंने बताया है, वो बताया है कि जिन भाइयों को देर हो गई थी उन्हें किस प्रकार इसका प्रबंधन करना। अगर कम पौधे हैं, हाथ से कली तोड़ लीजिए, घबराइए मत, खुदाई कर दीजिए। और पाँच मई तक जिनकी देर हो गई, जिनकी जिनके खेतों में बारिश हो गई या पानी दिया है अभी पाँच सात दिन पहले, वो पाँच मई से शुरू करें, पाँच से दस मई, पंद्रह मई तक हमें यह काम खत्म करना है, बस आप ये सोच लीजिए। और जिन्होंने फरवरी से पानी बंद किया गया, जैसा मैं हूं, तो मैं तो अभी इसको पाँच छः दिन में शुरू कर सकता हूं, लेकिन मैं भी बंधा हुआ हूं, मैं भी लगभग पाँच मई से इस कार्य को शुरू करूंगा। किसान साथियों, ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में मुझे अवश्य बताएं। और हाँ, थोड़ा फ़ोन के लिए ध्यान रखें। आठ बजे, नौ बजे रात को, सुबह ही सात बजे, किसी भी टाइम फ़ोन कर लेते हैं। मैं थोड़ा आजकल लिखने पढ़ने में लगा हुआ हूँ, तो थोड़ा कम ही कष्ट करें। मेरे पे फ़ोन करने से पहले आप वेबसाइट अवश्य जाएं, वहाँ आपको मैंने दोबारा से उसको सुव्यवस्थित किया है और जो हेडिंग है, मैंने कैटेगरीज बनाई हैं, उन कैटेगरीज के अंदर हेडिंग इतना साफ लिखा है, जैसे दो महीने के पौधों की देखभाल, फिर उसका डिस्क्रिप्शन दिया, उसके बारे में लिखा है कि इसमें क्या पढ़ने को मिलेगा आपको, और फिर उसे क्लिक करिए उस लिंक को। अगर आपका टेक्स्ट है तो टेक्स्ट आएगा, पीडीएफ है तो पीडीएफ में डिस्प्ले डिस्प्ले हो जाएगी, और अगर पीडीएफ है तो उसे डाउनलोड कर अपने पास रख लीजिए। लेकिन मुझे फ़ोन करने से पहले एक बार वेबसाइट पर अवश्य जाइए। इस जो ये बुक है अमरूद की उन्नत बागवानी, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहाँ पर जाइए, वहाँ से आप जो अमरूद का पेज है वहाँ पर पहुँचेंगे और पहला डॉक्यूमेंट ही इस चीज़ का है, अमरूद की उन्नत बागवानी, और ये 2019 का प्रकाशन है, बहुत अच्छा प्रकाशन है। किसान साथियों, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। खेतों में आप काम कर रहे होंगे तो सोशल डिस्टेंसिंग, जो सामाजिक दूरी है, उसको मेंटेन करिए। एक चीज़ का और ध्यान रखिए, अगर आप गमछे का यूज करते हैं, जो गमछे को अगर अपने नाक और मुंह पर बांधते हैं तो ये ध्यान रखिए कि जो हिस्सा बाहर था वो गलती से अंदर ना आ जाए, क्योंकि उस पर कीटाणु हो सकता है आ चुके हों। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, अगर कपड़ा है तो शाम तक एक ही तरफ से आप रखें और घर पर जाकर उसे साबुन से धोकर उसको सुखा लें और फिर प्रयोग करें। अपने हाथ धोएं, पैर धोएं, अपने घर वालों को भी बताएं, अपने मजदूरों को बुलाएं। इसी के साथ खुश रहिए और मैं लेता हूं विदा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।